सो काईस मैजिक्यूब से रिलेटेड एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है जिसको सुनकर आप लोग मस्ती से जूमने वाले हो क्योंकि फिर से हमारे इंडियन सर्वर के ऊपर काफी सारे मस मस बंडल मैजिक्यूब सेक्शन के अंदर एड़ होने वाले हैं जिसके अंदर से हमें काफी सारे मस मस आईटेम देखने को मिलने वाले हैं साथ में आप में बोया पास पर भी तगड़ा वाला डिसकाउंट डेखने को मिलने वाला है इसी के साथ हमें बहुत ही चाता जल्दी कुछ कटाना की iskins बिल्कुल free में claim करने के लिए मिलने वाली है जो कि आज की वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ और guys आज भी दो lucky subscriber को shout out मिलने वाला है और आपको भी shout out में participate करना है तो वीडियो को like कर दो और एक अच्छा सा comment जरूर से कर देना तो guys कसम से आज की वीडियो बहुत ज्यादा तगडी और interesting होने वाली है तो guys जो भी हमारे channel के उपर नए है वो वीडियो को like कर दो और channel को subscribe कर लेना तो guys आप करते हैं वीडियो को start तो guys जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि हमारा फरवरी month start होने वाला है जिसमें हम सभी लोगों को Valentine's event देखने को मिलने वाला है उसी के दौरान आप सभी लोगों को एक Boya Pass discount में देखने को मिलने वाला है मतलब हो सकता है guys इस बार आप लोगों को इसी Level Up Shop event के अंदर से Boya Pass discount में देखने को मिल जाए क्योंकि guys Valentine's event काफी बड़ा event होता है और guys last year भी यही event Valentine's time पर आया था तो हो सकता है कि इस बार भी हमें यही event Indian server के उपर देखने को मिल जाए इसी के साथ एक और event है जिसकी possibilities बहुत जादा निकल कर आ रही है हमारे इंडिय और बालंगते server के उपर आने की जो की होने वाला है हमारा Lucky Wheel event जिसके अंदर से आप सभी लोगों को काफी सारे must must item और op वाला discount देखने को मिलेगा और guys इस event के अंदर से अगर आपका luck 9 diamonds पर रुखता है तो आपको 9 diamonds में काफी सारी चीज़ें मिल सकती है और guys जब भी Lucky Wheel हमारे server के उपर आता है तो हमें काफी सारे तकड़े तकड़े items बहुत कम diamonds में देखने को मिलते हैं तो guys देखते हैं कौन सा event गरिना वाले हमें दीते हैं इसके साथ finally हमारे game के अंदर फिर से moco hacker store event आने वाला है जिसके अंदर से हमें काफी सारी M1887 gun की skin return में देखने को मिलने वाली है जिसका हम काफी time से इंतसार भी कर रहे थे और guys बताया जा रहा है कि इस बार event के अंदर से हमें One Punch Man M1887 की skin भी देखने को मिल सकती है Indian server के उपर जो काफी जादा rare है इसी के साथ हमें कुछ O.P. से emotes moco hack store event के अंदर से देखने को मिल सकते हैं जो कि India और Bangalatay server पर अभी तक नहीं आये हैं और guys इस event के अंदर से जादा तर वो emotes return में आते हैं जो कि या तो pending होते हैं या फिर बहुत कम return में आते हैं और guys अभी भी जो present में हमारे Indian server के उपर जो moco hacker store event चल रहा है उसके expire होने के बाद हमें इन दोना event मेंसे कोई एक event हमारे India और Bangalatay server पर देखने को मिल सकता है और guys इस event की जो possible date निकल कर आई है वो आई है 20 वरवरी मतलब 20 वरवरी तक ये event हमें देखने को मिल सकता है इसी के साथ हम सभी लोगों को कुछ katana की skin बिलकुल free में मिलने वाली है हमारे India और Bangalatay server के उपर जो कि हमें हमारे Valentine's event के time पर देखने को मिल सकती है जिसके अंदर से हमें कुछ katana की skins दी जाएंगी जिन katana की skins में से हम सभी लोग कोई एक katana की skin बिलकुल free में claim कर पाएंगे और guys अगर आपको याद हो तो पहले भी ये event हमारे Indian server के उपर आया था जिस time पर हमें 3 gun की skin बिलकुल free मिली थी तो हो सकता है हमें ये katana की skin भी free मिल जाएं और guys ये event बाहर के बहुत सारे servers के उपर आना start हो गया है तो हो सकता है हमारे Indian server के उपर भी हमें ये event देखने को मिल जाए इसी के साथ हमारे game के अंदर कुछ और भी faded wheel है जो की confirm हुए है तो guys आप अपनी screen के उपर जो faded wheel देख पा रहे हो ये faded wheel हमारे valentine's event के time पर हमें देखने को मिलने वाला है जिसके अंदर से आप सभी लोगों को ये must वाला valentine's bundle देखने को मिलेगा साथ में आप लोगों को इस faded wheel के अंदर से एक glue wall की skin भी मिलेगी और guys इस faded wheel का pre-access भहुत सरे detamines को already मिल चुका है तो हो सकता है हमारे indian server के उपर हमें ये faded wheel देखने को मिल जाए और guys इस faded wheel की जो date बताई जा रही है वो बताई जा रही है 13 February मतलब 13 February तक हमें ये bundle faded wheel के अंदर देखने को मिल जाएगा इसी के साथ हमारे game के अंदर एक और faded wheel हमें देखने को मिल सकता है जो कि आप अपनी screen के उपर देखी पारे होगे जिसके अंदर से हमें ये मत वाला bundle देखने को मिलने वाला है जो कि basically हमारा OB37 का old bundle है और guys बहुत सारे servers के उपर ये faded wheel में already आ चुका है तो हो सकता है हमारे indian server के उपर भी हमें ये faded wheel देखने को मिल जाए वैसे तो guys इस faded wheel की अभी तक कोई भी date निकल कर नहीं आई है लेकिन जैसे ही इसकी date निकल कर आईगी मैं आप सभी लोगों को सबसे पहले बता दूँगा इसी के साथ अब बात करने वाले हमारे next top up event के बारे में जो कि कुछ हद तक confirm हो चुका है जिसमें आप सभी लोगों को जितने भी item देखने को मिल रहे होंगे वो सारे evolution thompson के होने वाले हैं क्योंकि हमारे इंडिया और बांगलातिस server के उपर चार फरिवरी को evolution thompson faded wheel के अंदर आने वाली है इसलिए guys यहाँ पर इस faded wheel से related हमें top up event देखने को मिल सकता है इसी new update की है और इसका जो लुक और animation है ना वो देखने में काफी जादा खतरनाग लग रहा है इसी के साथ 500 डाइमेंट के top up event में हमें यह मसी glue wall की skin देखने को मिल सकती है जिसका कोई भी animation नहीं है लेकिन इसका जो लुक है ना वहीं इस glue wall को OP बना रहा है तो देखते हैं हमारे next top up event में हमें यह top up event देखने को मिलता है या फिर नहीं मिलता इसी के साथ हमारे game के अंदर बहुत जादा जल्दी एक token tower event आने वाला है जिसके अंदर से हम सभी लोगों को बहुत जादा जल्दी must rock ff वाला bundle देखने को मिलने वाला है जो कि guys आप अपनी स्क्रीन के उपर देखी पारे होगे ये जो मस्ता बंडल है ये बंडल आप सभी लोगों को अपने गेम के अंदर भी देखने को मिलने वाला है और guys जब भी आप इस बंडल को पहनोगे तो guys आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा मस्त वाली feeling आने वाली है क्योंकि इसका look और animation बहुत ज़्यादा dangerous है जो कि एक player को बहुत पसंद आता है और guys यह जो बंडल है यह बंडल हमारे गेम के अंदर token tower event के अंदर आएगा अभी guys इस token tower event की date confirm नहीं है बट guys जैसे ही इसकी confirm date निकल कर आती है मैं guys आप सभी लोगों को सबसे पहले बताऊँगा तो guys कौन कौन इस rock ff वाले बंडल को निकालना चाहता है वो मुझे comment करके जरूर से बता देना इसी के साथ हमारे game के अंदर बहुत ज़्यादा अद्बुत और चमतकारी साथ token tower event देखने को मिलने वाला है जिसमें आप सभी लोगों को ये new bunny bundle देखने को मिलने वाला है इसी के साथ bunny glue wall की skin भी और bunny loot box भी आपको इसी token tower event के अंदर देखने को मिलेगा और guys इस token tower event के आने की काफी जादा तकड़ी leaks निकल कर आ रही है हमारे इंडिया और बंगदे server के लिए और guys इस token tower event की date अभी confirm नहीं है लेकिन ये event confirm है और guys आप सभी लोगों को ये तो पता ही होगा कि bunny bundle हमारे इंडियन server के उपर कितना जादा rare है बंदे भाई मरते हैं bunny bundle को लेने के लिए और guys अब तो new bunny bundle भी निकल कर आ चुका है तो भाई इसका तो क्या ही crazy होने वाला है हमारे game के अंदर तो guys अब finally बात करने वाले हैं हमारे 100% confirm next magic cube bundle के बारे में तो guys मैं आप सभी लोगों को बता दूँ total 10 bundles इस बार हमें हमारे इंडियन server के उपर एक फरवरी को देखने को मिलने वाले हैं जो कि आप अपनी स्क्रीन के उपर एक एक करके देखी पा रहे होगे इसमें से कुछ bundles हमारे diamond royal के हैं तो कुछ bundles हमारे पुराने हैं बट guys इस बार जो bundle magic cube में आने वाले हैं वो बहुत कम magic cube section में हमें देखने को मिलते हैं तो guys जैसे ही एक फरवरी को magic cube section update होगा अपनी फेवरीट bundle जरूर से निकाल लेना तो अब बत करते हमारे दो लखी सब्सक्राइबर्स के बारे में पहले लखी सब्सक्राइबर है SS killer YT और दूसरे लखी सब्सक्राइबर है Jai Danger Gaming SS killer YT Jai Danger Gaming थैंक यू फोर दक कोमेंट आज की वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों तक share जरूर से कर देना और वीडियो को यहां तक दिख रहे हो और चैनल को subscribe नहीं किया है तो भाई यार क्या सोच रहे हो यार कर दो चैनल को subscribe करा दो यार 2 million मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक क्लिए take care